इसलाम अलेकुम कैसे आप अमीद करती हूं ठीक होंगे वैलकम टू माई चैनल वैट मैजिक होंग आज जो डिश में आपके लेकर आई हूं वो डिश है लाप अफ टुमाटो विद पोटेटो विद स्पाइस अधरक अलू लिये मैंने आदा किलो और तीन टुमाटर मैंने लिए इसके बाद मैं इसमें स्पाइस एड कर देंगे अब हम इसमें घी एड कर देंगे घी मेल्ट हो गया है अब हम थोड़ी सी अधरक को ब्राउन करेंगे उसके बाद हम पोटेटो और टुमाटो की लव की हांडी को अब शुरू करेंगे अधरक जो है ब्राउन हो चुकी है अब हम पोटेटो और टुमाटो लव में स्पाइस को एड कर देंगे एक चमच मैने लिया है पिसी मच और एक चमच मैने लिया है प्रेश मच ताके इंपीड लव स्टोरी में स्पाइस का काम ज्याता हो इसमें पानी याट कर देंगे ताके मर्स्व हो जड़े ना आजी चमच मैने हर्डी लिये पने रवन था ताकाँ कर अनी चमच नमक एक पिंच अजवाइन सुका दनिया और ट्रमाटो प्टैटो लव थांडी में हम थोड़ी सी स्पाइस मजीद इसको चट पटा बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा चार्ट मसाल लाइच करेंगे दा में इंडीरियंट्स ओफ इस टीश इस टुमाटो लव फोटैटो इसमें इसमें तुमाटो पैस डालने के बाद हम इसकी थोड़ी सी बुनाई करके उसके बाद इस टोड़ी को हम कंप्लीट कर देंगे पुटैटो को डालकर हम इसमें पुटैटो को आड़ कर देंगे ताके लाव वोफ टुमाटो विद पुटैटो जो है वो कंप्लीट हो जाए इंकी लास्टोरी को कंप्लीट करने के लिए हम इसको अच्छी तरह से बूल लेंगे ताके टमाटो जो है उसका टेस्ट पोटैटो में अच्छी तरह से रच जाए इसको हमने अच्छी तरीके से बूल लिया और अब इनमें हम स्पाइस का तड़का फोड़ा सा मजीद ज्यादा करेंगे सबस मर्च के साथ हम इनकी लव स्टोरी को मजीद करारा करेंगे हमने इसमें सबस मर्च एड कर दिया और अद्रक छोड़ी सी अद्रक टालकर अब हम इसको दम पे रख देंगे ताके टुमाटो का जो टेस्ट है वो पोटैटो में चला जाए अच्छी तरह से और आलू जो है वो गल जाए आप देख सकते हैं कि आलू जो है वो भी दम पे है थोड़ा सा इसका फ्लेवर चेर्ज करने के लिए हम इसमें कैप्सी कम जो है वो एड कर देंगे पांच मिनट दम पे रखने के बाद हम एक दफा फिर इसमें चमस चला कर और अब हम देखेंगे लॉव विद टुमाटो एंड पोटैटो जो है वो त्यार हो चुक है यह रेखें इदना फूपसद कलर है इसका अब हम इसको डिश आउट कर देंगे और यह हमारी डिश रेडी है लव विद पोटैटो एंड टुमाटो और इसको मैंने सर्फ कि अ है जन्य पदीने की चटनी के साथ आप इसको नान इक साथ खा सकते हैं रोटी के साथ खा सकते हैं और चाहें तो वाइट रास के ओपर डाल कर भी खा सकते हैं अगर आपने फी बारावा